नमस्कार दोस्तों, आपने भी मार्केट में देखा होगा कि स्टार मैक्स का प्लान बहुत ही ज़्यादा हाई पकड़ रहा है, लेकिन ये प्लान को समझना आसान नहीं है क्योंकि एनएफटीज के बेसिस पर बनाया गया है। ये बाहर का प्लान होने की वजह से हमें थोड़ा समझने में मुश्किल आ रही थी, लेकिन आज के इस वीडियो में हम इसको सिंप्लीफाई करने वाले हैं ताकि आप इसको आसान भाषा में समझ पाएं। शुरुआत करने से पहले हम जान लेते हैं कि स्टार मैक्स है क्या। तो स्टार मैक्स अपना एक एनएफटी प्रोजेक्ट लेकर आया है जिसमें ये एनएफटीज आपको देने वाले हैं और एनएफटीज इवॉल्व होते रहते हैं। इवॉल्व कहने का मतलब यही एनएफटीज की वैल्यू बढ़ती रहती है। जनरली अगर हम मेटावर्स गेम्स की बात करें तो वहां पे अगर आप किसी भी कैरेक्टर को बाय करते हैं तो वो टाइम के साथ साथ धीरे धीरे उसकी वैल्यू तो बढ़ती बढ़ती है, लेकिन उसका जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई कैरेक्टर है उसका साइज बड़ा हो जाएगा, उसकी एज बड़ी हो जाएगी, उसके फीचर्स बढ़ने शुरू हो जाते हैं। मार्केट प्लेस में उसकी लिमिटेड क्वांटिटी होने की वजह से क्या है कि उसकी वैल्यू और भी ज़्यादा बढ़ती है, क्योंकि इनकी जो सप्लाई रहती है ये कॉइन्स की तरह नहीं रहती कि जो मिलियंस में होती है, बल्कि ये बहुत ही लिमिटेड होती है। लिमिटेड एनएफटीज की होने की वजह से क्या है कि डिमांड हमेशा ज़्यादा रहती है, सप्लाई बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड रहती है। आज अगर आपके पास एक स्टार मैक्स का एनएफटी आ जाता है तो वही एनएफटी आपके लिए गोल्ड की तरह रहने वाला है। आप इसको गोल्ड प्लेटिनम मान सकते हैं क्योंकि इसकी वैल्यू इवॉल्व होती रहती है। लेकिन ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हैं जो कि हम धीरे-धीरे आने वाले वीडियोस में सीखेंगे कि एनएफटीज कैसे काम करते हैं, मेटावर्स कैसे काम करते हैं। उससे पहले आइए हम जान लेते हैं कि स्टार मैक्स में आप अर्निंग कैसे कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे कई सारे डिजिटल कलेक्शंस हैं। तो डिजिटल कलेक्शंस मतलब यहाँ पे एनएफटीज अवेलेबल हैं। तो चार तरह के यहाँ पे एनएफटीज हैं, rare NFT, epic, legendary, genesis. सबसे पहला एनएफटी है सबसे लो वैल्यू वाला, फिर उसके बाद एपिक है उससे बड़ी वैल्यू वाला, लेजेंडरी उससे बड़ी और जेनेसिस उससे भी बड़ी। यानी कि जो सबसे अच्छा सबसे बढ़िया एनएफटी है वो है जेनेसिस। तो आप यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि एक्टिविटी कैप दिया गया है। एक्टिविटी कैप कहने का मतलब कि आपकी जो वर्किंग इनकम है वो धीरे-धीरे कम होती जा रही है बड़े एनएफटीज के साथ। लेकिन अगर हम नॉन वर्किंग इनकम की बात करें जो कि एग्रीगेट के नाम से दिया गया है, नॉन वर्किंग इनकम आपकी बढ़ती जाती है जैसे जैसे आपका एनएफटी बड़ा होता है। यानी कि अगर आपने रेयर एनएफटी लिया तो टू एक्स की नॉन वर्किंग कैपिंग है, लेकिन वही अगर आप जेनेसिस ले लेते हो तो आपकी साढ़े तीन एक्स की कैपिंग मिल जाती है जो कि टोटली नॉन वर्किंग रहती है। यानी कि जितना बड़ा एनएफटी आप लेते हो उतनी ही ज़्यादा आपको यहाँ पे नॉन वर्किंग इनकम मिलती है। लेकिन इसमें और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आप कोई भी एनएफटी लेते हैं, हर एक एनएफटी की जो वैल्यू है वो कुछ दिनों बाद बदल जाती है। अगर आपने रेयर एनएफटी ले लिया, यही रेयर एनएफटी ही आपको ज़्यादा वैल्यू दे देगा। तो यहाँ पे मैं बिल्कुल आसान वर्ड्स यूज़ करने वाला हूँ ताकि आप इजीली समझ पाओ। जैसे कि पहले दस दिन में आपको zero point पच्चीस परसेंट डेली बोनस मिलता है। सिमिलरली ग्यारहवें दिन से लेकर तीसवें दिन तक ये जीरो पॉइंट फाइव परसेंट हो जाएगा, यानी कि आधा परसेंट हो जाएगा। तीसवें दिन के बाद यानी कि इकतीसवें दिन से क्या है कि आपको लगातार एक परसेंट मिलता ही रहेगा। तो यहाँ पे आपको हर दिन एवरी डे रिवॉर्ड्स मिलने वाले हैं। शुरुआत आप अगर करते हैं पचास डॉलर से लेकर एक सौ निन्यानवे डॉलर तक तो आपको रेयर एनएफटी मिलता है। लेकिन वही अगर आप एपिक एनएफटी लेते हैं तो यहाँ पे आपकी जो एक्टिविटी कैप है वो सेम रहता है, लेकिन एग्रीगेट आपका बढ़ जाता है, यानी कि आपकी नॉन वर्किंग इनकम जो है वो ढाई एक्स तक चली जाती है। यहाँ पे एक चीज नोटिस करी कि जो आपको ग्यारहवें दिन से लेकर तीसवें दिन तक आधा परसेंट मिल रहा था रेयर एनएफटी में, यहाँ पे एपिक एनएफटी में आपको पहले दिन से ही आधा परसेंट मिलना शुरू हो जाता है। तो यही सबसे बड़ी खासियत है कि जब आप एक बड़ा एनएफटी चूज करते हैं।
सिमिलरली यहाँ पे ग्यारहवें दिन से लेकर तीसवें दिन तक जीरो पॉइंट पचहत्तर परसेंट डेली मिलता है, इकतीसवें दिन से एक परसेंट मिलना शुरू हो जाता है। तो यहाँ पे आपकी जो इन्वेस्टमेंट है अगर दो सौ डॉलर से लेकर नौ सौ निन्यानवे डॉलर तक है तो आपको एपिक एनएफटी मिलेगा। अब यहाँ पे एक और चीज़ नोटिस करिए, लेजेंडरी एनएफटी, यहाँ पे आपका एक्टिविटी कैप कम हो जाता है जो है टू एक्स तक, यानी कि आपकी वर्किंग इनकम टू एक्स तक है। नॉन वर्किंग इनकम आपकी थ्री एक्स तक चली जाती है, यानी कि तीन गुना तक आप अर्न करने वाले हज़ार डॉलर गए तो आपको तीन हज़ार डॉलर नॉन वर्किंग मिल जाएगा। तो एक चीज़ अगेन नोटिस करिए कि वहाँ पे आपको इकतीसवें दिन से एक परसेंट मिलना शुरू हो रहा था रेयर और एपिक में, लेकिन लेजेंडरी एनएफटी में आपको पहले दिन से ही, पहले टोटल दस दिन आपको एक एक परसेंट डेली मिलता है। ग्यारहवें दिन से तीसवें दिन तक आपको एक पॉइंट पच्चीस परसेंट मिलता है। इकतीसवें दिन से आपको डेढ़ परसेंट डेली मिलना शुरू हो जाता है। तो आप देखिए लेजेंडरी एनएफटी की सबसे बड़ी खासियत क्या है, शुरुआत एक परसेंट से और इकतीसवें दिन से डेढ़ परसेंट डेली आपको मिलेगा। तो यहाँ पे आपको एक हज़ार डॉलर से लेकर चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे डॉलर का ऑप्शन मिलता है, यानी कि आप जितना भी लगाते हैं एक हज़ार से ऊपर तो आपको लेजेंडरी मिल जाएगा। लेकिन यहाँ पे जेनेसिस आप देखोगे उससे भी बढ़िया है, जो है पाँच हज़ार डॉलर से लेकर बीस हज़ार डॉलर तक का है। यहाँ पे क्या है कि आपकी जो एक्टिविटी कैप यानी कि वर्किंग इनकम की जो लिमिट है वो टू एक्स तक की है, लेकिन नॉन वर्किंग इनकम आपको थ्री पॉइंट फाइव एक्स यानी कि साढ़े तीन गुना तक मिलने वाला है। पाँच हज़ार का आपको पंद्रह हज़ार से भी ज़्यादा मिलेगा, जो आप लगा सकते हैं कि ये सत्रह हज़ार पाँच सौ तक मिलने वाला है अगर आप पाँच हज़ार डॉलर लगाते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे कि आपको डेढ़ परसेंट लेजेंडरी में मिल रहा था इकतीसवें दिन, लेकिन जेनेसिस में आपको पहले दिन से ही डेढ़ परसेंट मिलना शुरू हो जाएगा। पहले से लेकर दसवें दिन तक डेढ़ परसेंट, ग्यारहवें से लेकर तीसवें दिन तक एक पॉइंट पचहत्तर परसेंट, इकतीसवें दिन से लेकर आपको दो परसेंट मिलना शुरू हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं जितना बड़ा आपका एनएफटी होगा उतनी ही ज़्यादा परसेंटेज आपको पहले दिन से मिलनी शुरू हो जाती है। और जैसे जैसे आपका यहाँ पे एवोल्यूशन होता है एनएफटीज का, यानी कि पहले दस दिन में ये इवॉल्व होता है, अगले बीस दिन में ये इमर्सिव स्टेज में चला जाता है, फिर ये कॉस्मिक स्टेज में चला जाता है। अब मैं यहाँ पे वो पर्टिकुलर वर्ड्स यूज़ कर रहा हूँ कि कॉस्मिक स्टेज में चला जाता है इकतीसवें दिन, तो उसके बाद आपको जो परसेंटेज मिलती है डेली की वो बहुत ही बेहतरीन मिलती है। इसी के साथ साथ आपको इनवाइट बोनस भी मिलता है। अब इसको भी समझिए कि ये एक तरीके से रेफरल बोनस ही है। अगर आपने एपिक पैकेज किसी को रेफर किया तो आपको 10% इनवाइटी अमाउंट रिसीव होता है, यानी कि 10% आपको रेफरल बोनस मिल जाता है। रेयर पैकेज करते हो तो आपको 5% मिलता है। तो आप देख सकते हैं कि रेफरल बोनस भी डिपेंड करेगा कि आपने कौन सा कलेक्शन, कौन सा पैकेज आपने रेफर किया या कौन सा एनएफटी रेफर किया। रेयर पे 5%, एपिक पे 10%, लेजेंडरी पे 15%, जेनेसिस पे 20%, यानी कि 5 से लेकर 20% तक आप रेफरल बोनस अर्न कर सकते हैं। डिपेंड करेगा कि आपने कौन सा पैकेज रेफर किया। तो यहाँ पे कलेक्शन का वर्ड जो यूज़ किया जा रहा है मैं आपको बता देता हूँ। कलेक्शन इसलिए बोला जा रहा है कि आपके पास एनएफटीज जितने भी रहते हैं, चाहे वो आपका खुद का एनएफटी हो, चाहे वो आपकी टीम का एनएफटी हो, वो एक तरीके से कलेक्शन बन जाता है। आपकी टीम का एनएफटी मिलाकर इसको हम कलेक्शन बोल सकते हैं, क्योंकि जो भी आपकी टीम में एनएफटीज आ जाएंगे, आपके रेफरल के, आपके रेफरल के रेफरल के, वो सारे आपकी टीम में आ गए, वो पूरा पूरा एक कलेक्शन माना जाएगा। उसी कलेक्शन के बेसिस पर आपको वन टाइम अर्निंग मिल रही है, डेली की अर्निंग मिल रही है, और इसी के साथ साथ हमेशा टीम आपको अर्न करके देती रहती है।
अब इसको दूसरी भाषा में समझें तो सारे एनएफटीज आपको किसी न किसी तरीके से अर्निंग देने ही वाले हैं। अब हम समझते हैं लीनियर ग्रेचुटी को। लीनियर ग्रेचुटी को आप समझ लीजिए कि एक तरीके से लेवल इनकम है। तो यहाँ पे पहले लेवल से लेकर दसवें लेवल तक कुछ ना कुछ परसेंटेज दिए गए। प्राइम लेवल यानी कि पहला लेवल, प्राइम का मतलब पहले लेवल पे आपको 20% लीनियर ग्रेचुटी मिलती है, 20% लेवल इनकम मिलती है। यहाँ पे ओपन एक्सेस दिया गया, ओपन एक्सेस का मतलब ये आपका अनलॉक्ड लेवल होगा। लाइन टू यानी कि लेवल टू, लेवल टू पे आपको पंद्रह परसेंट लेवल इनकम मिलती है। पोर्टफोलियो यहाँ पे पच्चीस सौ डॉलर का होना चाहिए, यानी कि आपका बिजनेस पच्चीस सौ डॉलर होगा तो आपको यहाँ पे दूसरे लेवल से पंद्रह परसेंट लेवल इनकम मिलेगी। पाँच हज़ार डॉलर का पोर्टफोलियो यानी कि पाँच हज़ार डॉलर का आपका अगर बिजनेस हो जाएगा तो आपको दस परसेंट लेवल इनकम मिलती है तीसरे लेवल से। दस हज़ार डॉलर का बिजनेस होने पर आपको पाँच परसेंट लेवल इनकम मिलती है चौथे लेवल से। अब इसके बाद यहाँ पे जीरो बैरियर दिया गया है, यानी कि कोई भी और ऐसी कंडीशन नहीं है, कोई भी बैरियर नहीं है। आपको यहाँ पे पोर्टफोलियो मेंटेन नहीं करना है। दस हज़ार का पोर्टफोलियो हो जाता है, बिजनेस हो जाता है, तो उसके बाद आपको पांचवें लेवल से दसवें लेवल तक एक एक परसेंट पर लेवल मिलता ही रहेगा। तो यहाँ पे पोर्टफोलियो का भी आपको मैं मतलब दोबारा समझा देता हूँ। पोर्टफोलियो का मतलब क्या है कि आपकी यहाँ पे पूरी टीम का जो कलेक्शन है, पूरी टीम के एनएफटीज हैं, वो एक ही जगह पे एक पोर्टफोलियो बना रहे हैं। वो आपका पोर्टफोलियो है, आपके जितने भी टीम के एनएफटीज हैं वो पोर्टफोलियो आपको अर्न करके दे रहा है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे परसेंटेज मिल रही है। क्योंकि हर एक एनएफटी इवॉल्व हो रहा है, हर एक एनएफटी की वैल्यू लगातार बढ़ रही है और उसी से कुछ हिस्सा आपको भी मिल रहा है। अब हम यहाँ पे समझेंगे स्टार मैक्स एनएफटी इंडेक्स। यहाँ पे कुछ इंडाइसेस दिए गए हैं। अब इसको भी हम आसान भाषा में समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि यहाँ पे एक चीज़ दी गई है इंडेक्स का टीवीएल यानी कि टोटल वैल्यू लॉक्ड कितनी है। अब टोटल वैल्यू लॉक्ड का यहाँ पे मानना ये कि अगर आप पैंतीस सौ डॉलर का बिजनेस करते हैं तो आप यहाँ पे अल्ट्रा रेयर इंडेक्स में तो पहुँच ही चुके हैं। अल्ट्रा रेयर इंडेक्स में पहुँचते ही आपको पहले पूल से, रेयर पूल से आपको पंद्रह डॉलर बोनस डेली मिलना शुरू हो जाएगा। सात हज़ार डॉलर का टोटल वैल्यू लॉक्ड यानी कि इतना बिजनेस होने पर आपको सेकंड पूल यानी कि एपिक से तीस डॉलर बोनस डेली मिलना शुरू हो जाएगा। नौ हज़ार डॉलर के टीवीएल पर आप यहाँ लेजेंडरी पूल से चालीस डॉलर डेली अर्न करना शुरू कर देंगे, जो कि चौथा पूल है। पंद्रह हज़ार डॉलर के बिजनेस पर आपका जेनेसिस पूल से भी सत्तर डॉलर डेली आना शुरू हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि अगर आपके पास रेयर अगर एनएफटी है तो उसके ऊपर जो रेगुलर अर्निंग मिल रही थी वो तो मिल ही रही है, लेकिन अगर आप यहाँ पे इतना एक बिजनेस मेंटेन करते हैं तो आप अल्ट्रा रेयर इंडेक्स में चले जाते हैं। सिमिलरली एपिक में भी चले जाएंगे, फिर लेजेंडरी, फिर जेनेसिस में, जिससे आपका क्या है कि डेली बोनस बढ़ता है। अब हमने अल्ट्रा रेयर की बात करी, यहाँ पे आता है अल्ट्रा एपिक इंडेक्स, यानी कि दूसरा लेवल हम इसको मान सकते हैं। जैसे ही आपके दो ऐसे डायरेक्ट हो जाएंगे जिन्होंने अल्ट्रा रेयर अचीव कर लिया है, अल्ट्रा रेयर उनका पूरा का पूरा अचीव्ड है फर्स्ट से फोर्थ पूल तक, यानी कि उन्होंने अपना बिजनेस अचीव कर लिया, उनको डेली बोनस मिल रहा है, तो आप यहाँ पे अल्ट्रा एपिक इंडेक्स में चले जाएंगे, जहां पे क्या है कि आपको डेढ़ सौ डॉलर बोनस डेली मिलना शुरू हो जाएगा। अब यहाँ पे आपने किस चीज़ के ऊपर ध्यान देना है कि आपका अल्ट्रा रेयर इंडेक्स अचीव हो, उसके बाद आपके चार पूल्स अनलॉक होते हैं बिजनेस के बेसिस पर।
सिमिलरली आपकी टीम में दो ऐसे मेंबर्स होने चाहिए जिनके अल्ट्रा रेयर पूरे के पूरे इंडेक्स अचीव होने चाहिए। चारों के चारों पूल उनके जब एक्टिव होंगे तो आप यहाँ अल्ट्रा एपिक में चले जाएंगे, तो आपको डेढ़ सौ डॉलर बोनस एक्स्ट्रा मिलना शुरू हो जाएगा। अब अब यहाँ पे देखते हैं कि आपका जैसे ही अल्ट्रा एपिक इंडेक्स अचीव हुआ है तो यही सेम क्या करना है कि आपने अपनी टीम में भी दो डायरेक्ट टीम मेंबर्स को अचीव करवाना है और आप यहाँ पे अल्ट्रा लेजेंडरी इंडेक्स में चले जाएंगे, जिसमें क्या है कि आपको तीन सौ डॉलर डेली बोनस मिलना शुरू हो जाएगा। अब बिल्कुल ऐसा ही सेम फॉर्मूला है, आपने दो क्या करने हैं, अल्ट्रा लेजेंडरी बना देने हैं अपने डायरेक्ट्स को, तो आपको छह सौ डॉलर डेली मिलना शुरू हो जाएगा। आखिर में जो सबसे बड़ा रहने वाला है जेनेसिस के बाद क्या होने वाला है कि यहाँ पे अगर आप दो अल्ट्रा जेनेसिस कर देते हैं अपनी ही टीम में दो डायरेक्ट मेंबर्स, तो आप फाउंडर्स इंडेक्स में चले जाएंगे, यानी कि आप इस प्रोजेक्ट के फाउंडर्स की टीम में चले जाएंगे, जिसमें आपको बारह सौ डॉलर डेली बोनस मिलना शुरू हो जाता है। अब यहाँ तक जो मैंने बताया सब कुछ क्लियरली बताया। अगर कोई भी डाउट हो नीचे कमेंट करके पूछिए, हम हर एक चीज़ को ईजिली समझने की कोशिश करेंगे। अब हम चलते हैं लॉयल्टी प्रोग्राम के ऊपर। लॉयल्टी प्रोग्राम यानी कि आपने अपना टीवीएल मेंटेन किया हुआ है। अब टीवीएल का थोड़ा और आसान भाषा में बता देता हूँ। जब भी किसी भी प्रोजेक्ट का अगर उनका टीवीएल मेंटेन्ड है, यानी कि आपने टोटल वैल्यू लॉक्ड को मेंटेन करने में या फिर आपने लिक्विडिटी दी है उसके बेसिस पर आप हेल्प कर रहे हैं, तो आपका क्योंकि टीम टीवीएल दस हज़ार डॉलर तक पहुंच चुका है तो आप फर्स्ट ग्रेड में पहुंच जाते हैं, तो आपको पचास डॉलर का एयर ड्रॉप मिलता है। यानी कि आपने यहाँ पे टीवीएल मेंटेन करवाया, आपने लॉयल्टी दिखाई इस प्रोजेक्ट को, तो इससे क्या है कि आपको एयर ड्रॉप्स मिलते रहते हैं। बीस हज़ार डॉलर के टीवीएल पर यानी कि आपका टीम बिजनेस होने पर आप second grade second level achieve करते हैं तो आपको सौ डॉलर का एयर ड्रॉप मिलता है। ऐसे ही आपका जो बिजनेस बढ़ता चला जाएगा, बारहवें लेवल तक आपको पचास हज़ार डॉलर का एयर ड्रॉप मिलने वाला है। तो यहाँ पे आपका जो पिछला टीवीएल है उसको कंसिडर नहीं किया जाएगा, हर एक नेक्स्ट ग्रेड के लिए आपका नया बिजनेस काउंट किया जाएगा। और जो आपकी एक अलग से लेग है, यानी कि एक आपके डायरेक्ट टीम का चालीस परसेंट वेटेज काउंट किया जाएगा, फिर दूसरी का तीस परसेंट और बाकी की रिमेनिंग जितनी भी लेग्स हैं उनका तीस परसेंट टीवीएल कंसीडर किया जाएगा। तो इस तरीके से ये forty is to thirty is to thirty के रेशियो में रहने वाला है। अब हम कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस की बात करते हैं तो यहाँ पे एक्टिविटी कैप आपको ऑलरेडी बता दिया था, टू पॉइंट फाइव एक्स रहने वाला है रेयर एंड एपिक का, लेजेंडरी एंड जेनेसिस का टू एक्स रहने वाला है। ट्रांजैक्शंस यहाँ पे दस परसेंट की प्रोसेसिंग फीस के बेसिस पर रहेंगी। मिनिमम आप पंद्रह डॉलर का ट्रांजैक्ट कर सकते हैं दस डॉलर के मल्टीपल्स में। एक सबसे बड़ी चीज़ ये है कि आप अपने एनएफटी को कभी भी रिडीम कर सकते हैं। अगर आपको यहाँ पे अर्निंग मिल रही है तो आप अर्निंग एंजॉय कर सकते हैं, वरना आप अपने एनएफटी को रिडीम कीजिए। आने वाले समय आप मार्केट प्लेस में किसी को भी एनएफटी को हाई प्राइस में भी सेल कर पाएंगे। तो यही है सबसे बड़ी खासियत starmex की, जो आज तक किसी ने भी ऐसा प्रोजेक्ट नहीं लाया मार्केट में। तो अगर आपको ये चीज़ समझ आई है तो आप अपने टीम मेंबर्स को भी इसी वीडियो के द्वारा समझा सकते हैं। और भी ज़्यादा जानकारी के लिए आप W W W dot starmex dot I O के ऊपर जा सकते हैं। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।